टोक्यो ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जीतने वाले NEERAJ CHOPRA, डायमंड लीग में जीतने वाले NEERAJ CHOPRA, world athletic championship में जीतने वाले NEERAJ CHOPRA हमें एक बार फिर एक्शन में दिखाई देने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं हमारे जैवलिन थ्रोअर NEERAJ CHOPRA के नेक्स्ट इवेंट के बारे में। दोस्तों आज रात लगभग 12 बजे के आसपास NEERAJ CHOPRA का मुकाबला होने वाला है डायमंड लीग में और उनके साथ Long Jump में श्रीशंकर भी दिखाई देंगे। तो मैं पूरी जानकारी आपको देने वाला हूं क्योंकि डायमंड लीग का अब आखिरी कुछ मैचेस बचे हैं जिसमें हम NEERAJ CHOPRA को सपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको Murali Shreeshankar के इवेंट के बारे में बता दूं। इनका Long Jump का आज मैच खेला जाएगा। रात को लगभग ग्यारह बज के पचपन मिनट पर इनका इवेंट शुरू होगा। श्रीशंकर के साथ बहुत बड़े-बड़े खिलाड़ी भी होने वाले हैं। इनकी उम्मीदें कम हैं लेकिन हमारे श्रीशंकर हैं तो सपोर्ट ज़रूर करेंगे। भले ही वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप में थोड़ा नाराज़ कर दिया हो लेकिन कोई बात नहीं, आज रात को इनका अच्छा जलवा देखने को मिल सकता है। और बात करें वहीं पर NEERAJ CHOPRA जी की, तो NEERAJ CHOPRA जी का ठीक बारह बज के बारह मिनट पर इवेंट शुरू हो जाएगा। NEERAJ CHOPRA के साथ आपको चेक रिपब्लिक के जैकुब एंड ग्रेनेडे के एंडरसन, जर्मनी के जूलियन वेबर, फिनलैंड के ओलिवर और जैसे बड़े खिलाड़ी नजर आने वाले हैं। बस यही कुछ चार पांच खिलाड़ी हैं जो NEERAJ CHOPRA को कंपटीशन देने वाले हैं। वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप में सिल्वर मेडलिस्ट अरशद नदीम इस इवेंट में नहीं होंगे क्योंकि उनको एंट्री नहीं मिली थी स्टार्टिंग में 2023 के इस जैवलिन, अ, डायमंड लीग में, जिस वजह से हमें अरशद नदीम नहीं दिखाई देंगे। दोस्तों अब बात की जाए, अ, इसके ठीक दो दिन बाद और भी इवेंट्स होने वाले हैं जिसमें हमें अपने प्रवीण जी जो कि, अ, ट्रिपल जंपर हैं एंड अब्दुल्ला अबूबैकर ये भी दिखाई देने वाले हैं। 2 सितंबर को इनका इवेंट होगा और इनके साथ, अ, अविनाश साबले जी भी पार्टिसिपेट करने वाले हैं। दोस्तों डायमंड लीग का फाइनल भी आने वाला है सितंबर में, 16 से 17 सितंबर दो दिन ये फाइनल इवेंट चलेंगे। अगर हमारे जितने भी एथलीट पहुंचेंगे तो उन सबका फाइनल मुकाबला 16 से 17 को होगा। लेकिन हाँ, NEERAJ CHOPRA जी का फाइनल कंफर्म है, वो फाइनल में पहुंच चुके हैं। तो javelin throw का भी फाइनल 16 या 17 सितंबर में होगा। डेट अभी फिक्स नहीं आई है, जैसे ही आएगी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। दोस्तों चलिए इस वीडियो में इतनी ही इंफॉर्मेशन थी। किसी को कुछ डाउट हो तो कमेंट कर सकता है, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ऐसी वीडियोस आपको मिलती रहेंगी। जय हिंद, जय भारत।